Hello kids, welcome to online computer class. Today we will read about parts of computer of lesson 1 from page number 4. So let's begin children. Parts of computer. ठीक है computer के जो हम पार्ट्स हमें पहले बताए थे अब हम उनको डिटेल में पढ़ेंगे। सबसे पहले देखिए कीबोर्ड। देखो यहाँ पे डैड डोबो से बात कर रहे हैं। Dobo which body part helps you to write hold things और to take food to your mouth Dobo कहते हैं कि तुम्हारे कौन सा बॉडी पार्ट है जो तुम्हें लिखने में हेल्प करता है, चीज़ें पकड़ने में हेल्प करता है और खाना खाने में हेल्प करता है। तो डोबो कहता है dad I use my dash to write hold things and to place food in my mouth ठीक है? लिखने के लिए, चीज़ों को पकड़ने के लिए और अपने मुँह तक लेके फ़ूड को मुँह तक लेके जाने में हम, मैं किस चीज़ का इस्तेमाल करता हूँ? अपने हाथों का। तो यहाँ पे आप बेटा क्या लिखेंगे? I use my hands dad फिर कहते हैं similarly computer has a keyboard बिल्कुल वैसे ही computer के पास क्या है? कीबोर्ड है। ठीक है? कीबोर्ड से क्या है? हम टाइपिंग करके एंटर करते हैं डाटा को और इंस्ट्रक्शन देते हैं computer को ताकि वो हमारा काम कर सके। ठीक है, ये देखिए बेटा आपके सामने कीबोर्ड है और यहाँ पे आपको जितने भी बटन्स दिखाई दे रहे हैं ना, हम इसको बोलते हैं कीज़। ठीक है, ये एक बोर्ड है जिसके ऊपर कीज़ लगे हुए हैं। ठीक है, और हर एक की का क्या है, एक अपना मतलब है। ठीक है, तो इसको हम बोलते हैं कीबोर्ड। देखिए keyboard is use to keyboard किसके लिए इस्तेमाल किया जाता है? टाइप नंबर्स एंड लेटर्स। इसके ऊपर क्या होते हैं? नंबर्स लिखे होते हैं और लेटर्स लिखे होते हैं और बहुत स्पेशल कैरेक्टर्स भी लिखे होते हैं। तो यहाँ पे नंबर्स, लेटर्स को टाइप करने के लिए सेकंड पॉइंट देखिए, give instructions and commands to the computer. Computer को कोई भी इंस्ट्रक्शन और कमांड देने के लिए, मतलब डाटा एंटर करने के लिए। नेक्स्ट पार्ट देखिए, monitor. This screen is called a monitor. देखिए मॉनिटर किसकी तरह दिखाई देता है? बिल्कुल टीवी की तरह दिखाई दे रहा है, है ना। तो ये जो आपके सामने स्क्रीन दिखाई दे रही है ना, इसको हम क्या बोलते हैं? मॉनिटर। देखिए जो नेक्स्ट पेज है आपका, उसमें सबसे पहले एक्टिविटी आई है, name the device that resembles the computer monitor. देखिए बेटा यहाँ पे एक एक्टिविटी है जो आपने बताना है कि वो कौन सा डिवाइस है जो कौन सा डिवाइस है जो बिल्कुल computer मॉनिटर की तरह दिखाई देता है। देखो यहाँ पे क्लू दिया हुआ है आपको, you usually find this device in your home, जो आपके अक्सर आपके घर में पाया जाता है। तो मैंने आपको पहले ही बताया कि computer मॉनिटर किसकी तरह दिखाई देता है, टीवी की तरह। तो आप यहाँ पे क्या लिखेंगे? Television, TV.
A monitor has following features. देखिए मॉनिटर में कौन कौन से फीचर्स होते हैं। It displays whatever we type. जो भी हम कीबोर्ड से टाइप करेंगे वो कहाँ पे शो होगा, वो कहाँ पे डिस्प्ले होगा, मॉनिटर पे। It has on off button, और उसके ऊपर ऑन और ऑफ का बटन भी होता है। It is also known as visual display unit, V D U. इसको हम और क्या बोलते हैं, विजुअल डिस्प्ले यूनिट भी बोला जाता है। A monitor looks like a TV screen. जो मॉनिटर है बिल्कुल टीवी स्क्रीन की तरह दिखाई देता है। डैड डोबो से कहते हैं call your classmates for the birthday party. तुम अपने बर्थडे पार्टी के लिए अपने क्लासमेट्स को कॉल करो। Dobo, dad I don't remember their phone numbers and I don't have my phone book with me. देखो फ़ोन बुक का क्या मतलब होता है, वो बुक जिसमें हम फ़ोन नंबर्स अपने रिलेटिव या अपने दोस्तों के लिखते हैं, ठीक है, वो फ़ोन बुक होता है जो आप राइट करते हो उनके नंबर्स, ठीक है। एक तो होता है कि अपने दिमाग में बिठा के अपनी मेमोरी में सेव करके रखना कि जब आपसे कोई नंबर पूछे तो आप फटाफट बता दो। कई बार आप भूल भी जाते हो तो अगर आपने कहीं पे लिखा होगा तो आप वहाँ से भी ढूंढ कर बता सकते हो, तो वो क्या होता है, phone book. Dad I don't remember their phone numbers, कि डैड मुझे याद नहीं है उनके नंबर्स और मेरे पास फ़ोन बुक भी नहीं है। देखिए एक्टिविटी एक और है, read the questions given below and put a tick mark at the option answer which you feel is correct. ठीक है, यहाँ पे आपके सामने तीन क्वेश्चंस हैं जिसमें आपने येस और नो में जवाब देना जो आपको सही लगता है। देखो, do you remember the names of all the students of your school? क्या आप स्कूल के सभी सभी बच्चों के नाम याद रख सकते हो? येस और नो। बेटा ये तो पॉसिबल ही नहीं है कि इतने सारे बच्चों का नाम कोई भी याद नहीं रख सकता अपने मेमोरी में। तो क्या है, no. Can you recall phone numbers of all the students of your class? कि आपकी क्लास में जितने भी बच्चे हैं सभी का फ़ोन नंबर क्या आ, क्या आप बता सकते हो, याद रख सकते हो? येस और नो। नो, ये भी पॉसिबल नहीं कि इतने सारे बच्चों का हम फ़ोन नंबर याद नहीं रख सकते। Do you remember the multiplication tables till hundred? Hundred तक मल्टीप्लिकेशन टेबल को याद रख सकता है? नो। तो इट मीन्स तीनों क्या हैं, इम्पॉसिबल है कि ये तीनों हम इतने सारे क्या हैं चीज़ें अपनी मेमोरी में स्टोर नहीं रख सकते हैं। ठीक है, well we can not remember the above mention things. वैसे तो हमें पता है कि हम ये जो पहले तीन क्वेश्चंस पूछे हैं कि हम इन हम इनको याद नहीं रख सकते, but a computer can remember all the above. लेकिन यहाँ पे जो तीनों क्वेश्चंस पूछे गए हैं computer इन तीनों को याद रख सकता है। ठीक है, dad Dobo, which part of the body helps you to remember everything? तुम्हारा तुम्हारे बॉडी का वो कौन सा पार्ट है जो हर एक चीज़ याद रखता है? ठीक है, तो डोबो कहता है I remember everything using my brain. यहाँ पे क्या आएगा, ब्रेन, कि मैं अपना दिमाग का इस्तेमाल करके चीज़ों को याद रखता हूँ। तो डैड कहते हैं do you know computer also has a brain? कि क्या तुम्हें पता है कि computer का भी ब्रेन होता है?
सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, ठीक है। उसके बाद आया सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, जिसको हम क्या बोलते हैं, सीपीयू, जो क्या करता है, कीबोर्ड से इनपुट लेके उसको प्रोसेसिंग करता है। CPU is the brain of a computer which helps it to remember everything. CPU क्या है, computer का ब्रेन होता है, जो क्या करता है, सभी चीज़ों को याद रखने में मदद करता है। The CPU helps a computer to, CPU किस तरह मदद करता है, process and perform various operation, बहुत सारे काम को करने के, करने में ये हेल्प करता है, उसकी प्रोसेसिंग करता है। स्टोर डाटा एंड इंफॉर्मेशन, और डाटा और इंफॉर्मेशन को ये स्टोर भी करता है। CPU has two button, देखिए सीपीयू के टू बटन्स होते हैं, एक तो ऑन ऑफ का बटन होता है, सीपीयू को स्टार्ट करने के लिए भी हमें बटन प्रेस करना पड़ेगा तो वो ऑन हो जाएगा, और एक रीस्टार्ट बटन भी होता है, अगर उसको दोबारा से रीस्टार्ट करना हो तो, ठीक है, इसकी ये टू बटन्स होते हैं। देखिए आपको राइट साइड में यहाँ पे नीचे दिखाई दे रहे होंगे टू बटन्स, ठीक है। ये जो वाइट कलर का यहाँ पे आपको डायग्राम में शो हो रहा होगा, उसके साथ यहाँ पे टू बटन है, एक बड़ा है और एक छोटे वाला है। डोबो कहता है while checking his computer, while checking his computer, dad what is this tiny little thing with a long tail. जब वो अपना computer को चेक कर रहा होता है तो अपने डैड से पूछता है कि ये छोटा सा, छोटी सी चीज़ जिसकी एक लंबी सी टेल है, ये क्या चीज़ है? तो डैड कहते हैं this is called a mouse. ये क्या है, माउस है। डोबो, अ रियल माउस, क्या, क्या, अम, सच, सचमुच वाला माउस, असलियत वाला माउस? तो डैड कहते हैं no Dobo, it's not a real mouse, ये रियल माउस नहीं है। Come I will tell you more about the computer mouse. देखिए बेटा, जैसे हम कीबोर्ड से डाटा एंटर करते हैं, बिल्कुल माउस से भी हम डाटा एंटर करते हैं। उसमें क्या है, बटन्स होते हैं जिसको हम क्लिक करके, बटन को प्रेस करके हम अपना काम करवाते हैं। देखिए अब इसके बाद हम माउस के बारे में पढ़ेंगे। डैड कहते हैं Dobo, Dobo as use, as you use your finger to point at things, ठीक है, जैसे तुम किसी भी चीज़ को यूज़ करने के लिए या अगर कोई चीज़ की तुम डिमांड करते हो तो तुम क्या करते हो, पॉइंट करते हो ना अपनी फिंगर से। Similarly a computer mouse also points on various objects on the computer screen, ठीक है, बिल्कुल वैसे ही हम माउस से क्या है, computer स्क्रीन पे अगर हमें कोई चीज़ खोलनी है, कोई इंस्ट्रक्शन देनी है, तो हम उसके तरफ पॉइंट करके माउस से उसको ओपन कर सकते हैं। Therefore it is also known as pointing device, इसीलिए इसको पॉइंटिंग डिवाइस भी बोला जाता है।
Dobo, Dad, but mom told me not to point at others as it is a bad habit. But मम्मा तो कहती है कि कभी किसी की तरफ उंगली नहीं करनी चाहिए, कभी किसी को पॉइंट नहीं करना चाहिए, तो एक बुरी आदत है। Dad, yes child, it is true, ये तो बुरी आदत है, but in order to work with speed, ठीक है, लेकिन स्पीड के साथ अगर काम करना हो, a pointing device is essential. लेकिन यहाँ पे computer की बात हो रही है, तो computer में अगर हमें स्पीड से काम करना हो, फटाफट कोई ऑपरेशन परफॉर्म करवाना हो, तो वहाँ पे पॉइंटिंग डिवाइस भी बहुत ज़रूरी है। We can select anything on the screen very easily. हम स्क्रीन पे जो भी हम हमें कोई चीज़ दिखाई दे रही है, हम उसको सिलेक्ट करके, ठीक है, सिलेक्ट कर सकते हैं, उसे ओपन कर सकते हैं बाय क्लिकिंग, ठीक है, क्लिक करके यूजिंग द माउस, माउस को इस्तेमाल करके। देखो यहाँ पे आपको एक डायग्राम दिखाई दे रही होगी, ठीक है। यहाँ पे टेल का क्या मतलब है, माउस क्या है, ये देखिए ब्लैक कलर का है, एक बॉय ने उसको हाथ में पकड़ा हुआ है, ठीक है, ये माउस है। और यहाँ पे टेल किसको बोला गया है, ये जो वायर है, तार है यहाँ पे जो उसको अटैच हो रखी है, ये क्या है, उसकी टेल। ओके, अब माउस इज, माउस क्या है, easy, mouse is easy to use, mouse को यूज़ करना बहुत ईजी है। Increases speed and make selection easy है। किसी भी चीज़ को ओपन करना हो, सिलेक्ट करना हो, तो क्या है, ये बहुत ईजी हो जाता है और ये स्पीड को भी बढ़ा देता है। It it reduces the task of remembering as well as typing the commands. ये क्या करता है कि कमांड्स को भी कई बार क्या है कि हम माउस के ज़रिए ही कुछ काम कर लेते हैं, हमें कम टाइप करके कमांड्स देने की ज़रूरत नहीं होती है। और कुछ काम ऐसे भी होते हैं जिन्हें हमें याद रखना भी थोड़ा इजी हो जाता है, जो हम क्या फटाफट इसको खोल कर भी देख सकते हैं। A mouse has three buttons. Mouse के ऊपर कितने बटन्स होते हैं? Three. Left mouse mouse button, right mouse button, scroll button. ठीक है, देखिए यहाँ पे आपके सामने एक एक्टिविटी है, यहाँ पे एक माउस बना हुआ है बेटा, ये देखो ये माउस ड्रॉ हो रखा है, यहाँ पे जो वायर शो हो रही है ना, ये इसकी टेल है। ठीक है, ये देखिए लेफ्ट माउस बटन यहाँ पे एरो के साथ शो हो रखे हैं, आपको इजीली समझ आ जाएगा। ये सिंगल क्लिक, डबल क्लिक यहाँ पे लिखा हुआ है। ठीक है, राइट राइट माउस बटन जो राइट साइड में होता है, टू ओपन स्पेशल, किसी चीज़ को स्पेशल कोई ओपन करना, ये बेटा मैं आपको प्रैक्टिकली करके दिखाऊंगी। ठीक है, और स्क्रॉल बटन, स्क्रॉल बटन का मतलब क्या है कि जो भी स्क्रीन पे आप देख रहे हो, एक पेज खुला हुआ है, तो उसको ऊपर नीचे करके अगर देखना हो, जैसे देखो अभी मैं आपके सामने पीडीएफ कभी ऊपर करती हूँ कभी नीचे करती हूँ, ठीक है, तो ये क्या है, ये स्क्रॉल करना, तो आप क्या है इसके माउस के ज़रिए इसको स्क्रॉल करते हैं। In the picture given above, आपके सामने जो दे रखा है।
बटन यहाँ पे आपने इस पिक्चर में कलरिंग करनी है, यहाँ पे लिखा हुआ है जो लेफ़्ट माउस बटन है उसमें राइट रेड कलर करना है, राइट माउस बटन उसमें ब्लू करना है, और जो बीच में स्क्रॉल बटन है वो येलो होना चाहिए, और जो बॉडी है माउस की वो पिंक कलर की होनी चाहिए, ठीक है। और जो कलर का माउस पैड है, माउस पैड मतलब ये जो नीचे स्क्वायर शेप में आपको दिखाई दे रहा है, स्क्वायर नहीं रेक्टेंगल शेप में आपको दिखाई दे रहा है ना माउस पैड, मतलब माउस के इसके ऊपर रख कर इसको यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो ये क्या है, माउस पैड है और ये ग्रे कलर का होना चाहिए। देन बेटा ये एक और प्रैक्टिकल है आपके सामने, ठीक है, hands on. In the computer lab observe the CPU, mouse, monitor and keyboard, ठीक है। वैसे तो हमारा बेटा आ, आ, जब हमारी क्लासेस शुरू होंगी तब मैं आपको दिखाऊंगी कि हमारे लैब में कितने सीपीयू पड़े हैं, कितने माउस हैं, मॉनिटर हैं, कीबोर्ड हैं, ठीक है। या फिर मैं आपको क्या है, जब ऑनलाइन प्रैक्टिकल होंगे तो तब मैं आपको शो करूँगी, okay. So let's let us play. Next देखिए क्या है, let us play. Complete the crossword puzzle using the hints given below. यहाँ पे आपके सामने क्रॉसवर्ड पजल है जो आप आपको यहाँ पे क्या हिंट्स दे रखे हैं बेटा, तो उसको सॉल्व करना है। ये देखिए अक्रॉस का मतलब होता है हॉरिजॉन्टल लाइंस, ठीक है, हॉरिजॉन्टल लाइंस में आपने आंसर लिखना है। जैसे वन टू लिखा है तो यहाँ पे आप देखोगे कहाँ पे वन लिखा है और कहाँ पे टू लिखा है, आप उसी के हिसाब से क्या है उसको फिल करोगे। देखो अक्रॉस में क्या लिखा है, number one I am I am an electronic device. तो वो क्या होता है, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस किसे बोला जाता है, computer को। Number two I am a pointing device. Pointing device कौन होता है, mouse. You can type using me, आप मुझे यूज़ करके टाइप कर सकते हो, किसको, कीबोर्ड को। I am the brain of a computer, मैं computer का दिमाग हूँ, ब्रेन हूँ। तो वो कौन वो कौन होता है, CPU. I look like a TV screen, मैं टीवी स्क्रीन की तरह दिखाई देता हूँ। तो वो कौन सी चीज़ है, मॉनिटर। I hope बच्चे आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और समझ भी आया होगा। कोई डाउट हो जब हमारी ऑनलाइन क्लासेस होंगी तो आप उसमें मुझसे पूछ सकते हैं, ठीक है। That's all for today. Take care and bye.